जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, the radius of a circumradius and in radius of equilateral triangle. इसको तुम लोग अब डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं। ये मेरे पास circumradius है और ये मेरे पास In radius है। इसका जो फॉर्मूला होता है वो आपका जैसे मान लीजिए साइड equilateral triangle की ए और टू अंडर रूट में थ्री, इसका निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ए बाय में आपका ये हो जाएगा रूट थ्री। ये इसका जस्ट डबल होता है। एक बार देख लेते हैं। तो इसका मतलब इसका आंसर क्या आएगा मेरे पास में, ये इससे कटेगा और ये इससे कट जाएगा, तो इसका मतलब टू रेशो है वन। अब इसने मुझसे पूछा क्या है कि circumradius और ये circumradius और In radius, यानी कि आंसर जो आएगा इसका थर्ड वन आएगा। circumradius मेरी इसकी टू होगी और जो In radius होगी मेरी वो होगी। एक बार फिर भी चेक कर लेते हैं। एक TRIANGLE बनाया मैंने यहाँ पर आपका, ये equilateral triangle दिया हुआ है मुझे इसने। ये ए पॉइंट है, ये मेरे पास में बी पॉइंट है और ये मेरे पास सी पॉइंट है। इसके अंदर अगर सर्कल बनाऊंगा मैं और यहाँ से मैं इसकी height खींचूंगा तो ये इसका सेंटर पॉइंट होगा, और इस सेंटर पॉइंट से अगर मैं इसको मिलाऊंगा मिलाऊंगा तो ये मेरे पास जो एंगल होगा वो थर्टी डिग्री का होगा, ये नाइन्टी और ये सिक्सटी डिग्री का होगा। अगर ये पूरी साइड मेरे पास में ए है तो इसका मतलब ये ए बाय में टू हो जाएगा आपका, और जो सिक्सटी के सामने वाली होती है उसे डिवाइड करेंगे तो वो थर्टी के सामने वाली साइड आ जाएगी, यानी कि ए बाय में क्या आ जाएगा, टू रूट थ्री हो जाएगा। और जो थर्टी के सामने साइड है उसको डबल करेंगे तो वो नाइन्टी के सामने वाला आ जाएगा, यानी कि ये मेरे पास क्या आ जाएगा आपका ए बाय में और रूट थ्री आ जाएगा। circumradius कितनी है मेरे पास में, ए बाय में रूट थ्री है यहाँ पर, और In radius कितनी है, ए बाय में मेरे पास कितनी है, टू रूट थ्री है। ए इससे ये गया तो यानी कि टू रेशो वन, यानी कि इसका जो आंसर आएगा वो टू रेशो वन, यानी कि ऑप्शन थ्री आएगा। I hope आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।